जी नमस्ते, जय जगन्नाथ। मैं हूं गौरांग पंडा, Panda Astrology में आप लोगों का स्वागत करता हूं। देर हो गया बहुत वीडियो डालने में, फिर भी मैं सॉरी मांगता हूं मेरे व्यूअर्स से। क्या करें, हर महीने में इस तरह का क्या कुछ होता है। नए वीडियो Mithuna Lagna Gemini Ascendant, ये वीडियो लग्न के हिसाब से देखे, राशि के हिसाब से ये वीडियो नहीं है। और ये वीडियो आपका 15 MY 2022 से 15 JUNE 2022 तक का है। और संक्रांति से अगले महीना संक्रांति तक का ये वीडियो है। जैसे कि इसी महीना में जो संक्रांति होता है, अगले महीना संक्रांति तक का ये वीडियो, ये सूर्य का राशि परिवर्तन की ऊपर ही ज़्यादातर बेस है। ये राशि के हिसाब से मत देखिए, जैसे कि वृषभ, मेष, वृषभ और मिथुन 3 नंबर होता है। ये मेष, वृषभ और मिथुन ये 3 नंबर होता है। मगर यहाँ पर अगर आपका एक लिखा हुआ है, लॉ लिखा हुआ है, अस्क लिखा है, ए एस सी, तो अभी तो ये वीडियो आपके लिए है। टोटली वीडियो में मैंने कोशिश किया मेरा कुछ नॉलेज को शेयर करने के लिए। प्लानिटरी पोजीशंस एग्जैक्टली पाँच बजकर चौवालीस मिनट ए एम दिल्ली का मैंने लिया, क्योंकि इसी टाइमिंग में सूर्य का राशि परिवर्तन होता है। सारे प्लैनेट्स का नक्षत्र डिवीजन क्या है एंड सारे प्लैनेट्स किस किसी से एक्सपेक्टेशन करते हैं, कौन सा योग इसी टाइमिंग में पड़ता है एंड संक्रांति के दिन चंद्रमा तुला राशि में थे है एंड संक्रांति नक्षत्र स्वाति पड़ता है। तिथि शुक्ल चतुर्दशी का तिथि है एंड इसी में तारा चक्र एंड चंद्रमा का एक ट्रांजिट मैंने इसमें मेंशन किया, ताकि इसको डे बाय डे लाइफ में आप इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। एंड ये एक एक्स्ट्रा चीज मैंने इसमें डाला, ये अगर सही साबित होता है, आपका लाइफ के साथ जुड़ा होता है तो कमेंट करके बताइए। अगर ये जुड़ा नहीं होता है तो आप बोलिए, तो मैं इस चीज को ओमिट कर दूंगा। Mithuna Lagna बहुत टकेटिव है, दिल में कुछ आ जाता है ना, जब तक वो बोला नहीं किसी के सामने तब तक अच्छा नहीं लगता है। कुछ आ, आ गया दिल में ना, जब तक वो किसी से वो चीज़ को, बात को शेयर अप नहीं किया तब तक खुद को अच्छा नहीं लगेगा। एंड अच्छा लगेगा तब ये बात अगर आप किसी से बोले, दिल में कुछ रहता नहीं है, बोल ही देते हैं एंड ज़रूरत से ज़्यादा बोल ही देते हैं। टकेटिव पर्सन होता है, सारी चीज़ों में, सारी टॉपिक में, सारी सब्जेक्ट के ऊपर कुछ ना कुछ नॉलेज होता है।
Mithuna Lagna वालों को आप कुछ ना कुछ टॉपिक किसी की सब्जेक्ट में कुछ पूछे, वो डिटेल बोल तो नहीं सकते, ओके, फिर भी कुछ ना कुछ बोलेंगे जरूर आपको। हर सब्जेक्ट में उनका कुछ ना कुछ पकड़ है, बिकॉज शार्प इंटेलेक्चुअल का घर है ये मरकुरी बुध का। आपका लग्नाधिपति बुध, ये बुध आपका बारहवां हाउस में अभी ट्रांजिट में है और रवि सूर्य के साथ। एंड इसी टाइमिंग में जो बच्चा जन्म ली उसको एक गजकेसरी योग, केमद्रुम योग, सकटा योग, बुधादित्य योग, अरिष्ट योग, बहुत सारे और योग मिलता है, मगर इसमें से पांच को मैंने मेंशन किया इंपॉर्टेंट सोच के। एंड इसी में ये दो योग बहुत नेगेटिव होता है, केमद्रुम योग एंड सकटा योग। ये अभी अभी पाँच सात दिन से पहले मैंने तुला लग्न का एक वीडियो डाला, उसी में केमद्रुम योग को मैं कोशिश बहुत की डिफाइन करने के लिए, एंड वो तो तुला लग्न वालों के लिए ही वीडियो है, मगर उसी में कुछ चीज़ें केमद्रुम योग के बारे में मैंने बताया जो कि सारे लग्न के लिए वो अप्रोप्रिएट है। जबकि चंद्रमा के आगे और चंद्रमा के पीछे कोई प्लानेट ना हो तो ये योग बन जाता है। एंड ये योग जिस जिस का हॉरोस्कोप में है उनके साथ क्या होता है, एक इनविजिबल अदृश्य चीज जो कि इनका वो जो मन होता है उसके ऊपर किस तरह का इम्पैक्ट पड़ता है। तो प्लीज आप जाइए, तुला लग्न सात आठ दिन से पहले मैंने डाल रखा है, मुझे आता नहीं ये कैसे डिस्क्रिप्शन में दिया जाता है, कौन सा वीडियो, मुझे कुछ आता नहीं इसके बारे में, मेरा इसी में नॉलेज कुछ नहीं है, सो इसलिए मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूँ। तुला लग्न को आप जाइए, इसी में केमद्रुम योग को बहुत कोशिश किया कुछ डिफाइन करने के लिए। बारहवां हाउस में आपका बुद्धदेव है एंड बुद्धदेव आपका रवि की नक्षत्र डिवीजन में है, रवि के साथ है। यहाँ तो एक बुधादित्य योग तो बनता है, आपका लग्न जाके यहाँ पर बुधादित्य योग तो बनता है। ये शुक्र का घर है, एक ही साइड में पॉजिटिव है, बारहवां घर होते हुए भी। इसी महीने में मन में थोड़ा फ्रस्ट्रेशन आएगा, क्या कि सारे चीजों में बस एक रेन्यून्सिएशन जिसे बोला जाता है वैराग्य, मोह नहीं आना, वजह कुछ भी हो सकता, ये महीना आपके लिए ये सिचुएशन लेकर आएगा। रिनाउंसिएशन, वैराग्य, कुछ भी हो, पैसा हो, रिश्ता हो, कुछ ना कुछ हो, इस तरह का एक सिचुएशन पे आप बंधे हुए जाते हैं। आपका लग्न लड़ अभी ट्वेल्व हाउस में है एंड वो किसी का एक्सपेक्टेशन में नहीं है, ये बड़े बात है। बुध यहाँ किसी का एक्सपेक्टेशन नहीं है, ओनली मंगलदेव का, ओनली वन प्लानेट मंगलदेव का। और ये मंगलदेव आपका यहाँ से नाइन्थ हाउस से चौथा दृष्टि, एक दो तीन एंड चार, फोर्थ एक्सपेक्टेशन में मरकुरी है। मंगलदेव आपका पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र डिवीजन को रिलेट करता है, बिलोंग्स करता है, एंड पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र होता है बृहस्पति का। देखे आपका इंटेलेक्चुअल का प्लैनेट मरकुरी बुद्धदेव आ गए, एंड इंटरनली नक्षत्र डिवीजन से रिलेटिंग हो गया बुध एंड बृहस्पति एंड मंगल। मंगलदेव आपका सिक्स हाउस का ओनर है, जाके बैठे हैं अभी शनि के घर में नाइन्थ हाउस में एंड शनि के साथ। बोला था ना पिछले वीडियो में, सेम टाइम में आप एक्सीलेटर दबाओगे एंड ब्रेक को दबाओगे, जो सिचुएशन पैदा होता है, चाहते हुए भी ना जा पाना, टारगेट को अचीवमेंट ना कर पाना। टेंथ हाउस में बृहस्पति, अभी शुक्र बृहस्पति दोनों तो है, यहाँ पर योग तो बनता है एंड यहाँ शुक्र हाईली एक्सटलेशन होता है, बहुत उच्च का होता है एंड बृहस्पति इसी घर का ओनर है, ओनरशिप ऑफ द प्लैनेट, ये मीन साइन। ये पीरियड में आपको एक नया अचीवमेंट मिलेगा, वो अचीवमेंट जिसमें आपका रिसर्च का रुचि है, इच्छा है, जाने का मन है, पढ़ने का इच्छा है, आप उसी में ज़्यादा टाइम देंगे, जो कि इन फ्यूचर आपके लिए बहुत काम का चीज़ बनेगा। शर्मा जी नमस्ते। एंड ये बृहस्पति टेंथ हाउस बिलोंग्स तो करते हैं। अभी आ जाते हैं राहु के ऊपर। राहु आपका इलेवेंथ हाउस अब आ गए कुछ दिनों से पहले, बहुत अच्छा है, बढ़िया है। जितने सारे नुकसानदेही का वजह बन गया था ये राहु, यहाँ पर आपका बारहवां हाउस में कम से कम आपको राहत एंड रिलैक्स मिल गया। एट हाउस का शनिदेव नाइन्थ को गया, यहाँ पर आपको रिलैक्सेशन बहुत मिल गया। मगर हाँ, ये शनि 5 जून 2022 को फिर से रेट्रोग्रेशन होने वाले हैं। अगर कुछ काम है, आपका टारगेट कुछ अचीवमेंट करनी है, तो कम से कम वो 5 जून 2022 से पहले आपको कर लेना चाहिए। उसके बाद को ना रखा जाए तब तो बेटर रहेगा।
एंड मंगलदेव चले जाएंगे आपका 17 मई 2022 को मीन साइन को। यहां पर और एक रिलैक्स आपको मिलने वाला है। मरकुरी बुद्धदेव जो कि लग्नाधिपति है वो रेट्रोगेशन की पोजीशन में तो है, मगर 3 जून को वो डायरेक्ट हो जाएंगे। एंड इसी 15 जून तक रवि यहाँ पर रहेंगे 12वां हाउस में। लगभग लगभग ये प्लानिटरी पोजीशन। अब चलते हैं केतु के ऊपर, पांचवा घर में है केतु बैठे हैं। राहु आप, आपके लिए जो जो ड्रास्टिकली सिचुएशन पीछे डेढ़ साल से, डेढ़ साल नहीं 3 साल से दिए है, रिलैक्स कुछ राहत और लेकर आएगा। मगर केतु यहाँ पर आपका फिफ्थ हाउस को ऑक्यूपाइड हो गया। फिफ्थ हाउस आपका क्रिएटिविटी एक्टिविटीज का घर है, जगह है। अंडर प्रेगनेंसी हो, इसी टाइमिंग ड्यूरिंग में डॉक्टर ने बताया प्रेगनेंसी पर्सन्स को डिलीवरी के लिए तो जितना हो सके उतना कसस रही है, बिकॉज यहाँ पर कुछ सीजरिंग का सिग्निफिकेंस शो अप होता है। कोशिश कैसे भी करें जैसे कि नॉर्मली डिलीवर होना चाहिए, जितना हो सके उतना डिलीवरी नॉर्मल करना चाहिए, उसी हिसाब से डॉक्टर से सलाह मशवरा करें। और यही केतु आपका बृहस्पति की नक्षत्र में है। देखिए बृहस्पति आपके लिए फायदेमंद नहीं है मेरे हिसाब से, मेरे रिसर्च में। कौन क्या कुछ बोलेगा, मैं हाथ जोड़ के नमन करता हूँ ज्ञानी पर्सन को, मगर मेरे रिसर्च के हिसाब से बृहस्पति Mithuna Lagna के लिए अच्छा नहीं है, बनते नहीं है, वो पढ़ते नहीं है। एक छोटी सी माइथोलॉजिकली पॉइंट्स मैंने पिछले वीडियो में दिए थे। देखे हो सके जिंदगी में आप एक चीज के लिए कंट्रीब्यूशन करें। बृहस्पति ब्राह्मण है, द्विज, जो कि दोबारा जन्म लेते हैं और कोई दोबारा जन्म नहीं लेते हैं। बच्चा माँ की गोद से तो एक ही बार पैदा होता है, मगर ये ब्राह्मण में एक व्रतोपनयन प्रक्रिया होते हैं जो कि दोबारा जन्म लेना पड़ता है बच्चे को। कभी कभार वो 9 साल, 11 साल, 13 साल इसी इसी उम्र में किया जाता है। कहीं अगर इस तरह का व्रतोपनयन होता है वहां पर कुछ कंट्रीब्यूशन करे। एंड कभी कभार आपने देखा होगा बहुत सारे स्पिरिचुअल बंदे हैं एट ए टाइम 25, 30, 40, 50 ब्राह्मण बच्चों को एक ही साथ व्रतोपनयन दे देते हैं। मतलब बच्चा जबकि जनेऊ पहनता है, मेरा मन में भी फ्यूचर में यही एक सपना है, ईश्वर कब करे कोशिश करूंगा। हाँ, उसी में कुछ धन का बहुत खर्चा होगा, देखते हैं अगर ईश्वर का क्या आशीर्वाद, अगर कर नहीं पाएंगे तो मैं ज़रूर आप लोगों को बोलूँगा। एंड इसी में छोटी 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 कंट्रीब्यूशन बस चाहिए। एंड बेसिकली वो लोग कंट्रीब्यूशन ज़्यादा दे, ज़्यादा काउंट में दे, अमाउंट में नहीं बोल रहा हूँ, ज़्यादा काउंट में दे, जिन लोगों के लिए बृहस्पति छठा आठवां और बारहवां घर में है। यूनिवर्स को कुछ दीजिए तभी तो यूनिवर्स आपको रिटर्न इंटू टेन करके देगा। यूनिवर्स को दीजिए। ये यूनिवर्स को आज का डेट में इतने प्रक्रियाएं किया जाता है, आहुति होता है, घी होता है, मंत्र होता है, वगैरह वगैरह जो प्रोसीजर्स होता है, उसी का इतना पॉजिटिव इम्पैक्ट शायद ये एनवायरनमेंट में, ये यूनिवर्स में, ये बच्चे ब्राह्मण या कोई भी ब्राह्मण उन्हीं के द्वारा किया जाता है और कोई नहीं करता। घी तो जलाया दिया जाता है सौ सौ के जी का, सौ सौ के जी का, वो जाता तो वही यूनिवर्स को जाता है, प्यूरिफिकेशन कर ही देता है वो वहाँ का एनवायरनमेंट, एयर प्योर ऑक्सीजन ले आता है। बहुत कुछ होता है उसी में, वो साइंटिफिकली कभी मैं डिफाइन करूँगा क्या है इसमें। मगर जहाँ पर अगर आप देखेंगे कि कहीं किसी बच्चे का, ब्राह्मण बच्चे का व्रतोपनयन होता है, ये एक जनेऊ उसी में धारण करने जा रहा है, ये जो प्रक्रिया होता है, ये शुभ काम होता है ब्राह्मण के संप्रदाय में, उसी में जाके कुछ कंट्रीब्यूशन करे, कुछ कुछ बड़ा सा हिस्सा आप ले, चाहे इसमें आपका क्या कुछ खर्चा होना पड़े ना क्यों, बहुत काम का चीज है ये आपके लिए। मिथुन लग्न एंड अगर आपका बृहस्पति छठा आठवां और बारहवां घर में है ना भी हो, कम से कम ये मेरे तरफ से एडवाइस है, करके देखिए। एंड ये केतु आपका फिफ्थ हाउस जो ट्रांजिट में है, देखे केतु का तीन नक्षत्र होता है, तारा चक्र को डायरेक्ट चलते हैं, मूला अश्विनी एंड मघा। मूला अश्विनी एंड मघा इसी महीने में शायद नक्षत्र डिवीजन में कोई नहीं आता है, मगर पांचवा घर को जो एक्टिवेट कर ही देता है मिथुन Gemini लग्न के लिए। मैंने इसीलिए बोला कि नॉर्मल डिलीवरी होना बहुत जरूरी है, कोशिश करें ताकि वो सीजरिंग तक बात ना जाए। कंसीव करे तो ये भी प्रॉब्लमेटिक हो सकता, ऑटोमेटिकली किसी भी वजह से अबॉर्ट हो सकता। ये आगे डेढ़ साल आपके लिए ठीक नहीं है।
जाए शिव जी की मंदिर, बस कुछ उपासना रखे और रुद्राभिषेक कीजिए। और शिव जी के मंदिर के ऊपर में जो झंडा होता है ना, वो झंडा केतु को रिप्रेजेंट करता है। वो झंडा जितना बड़ा हो सके आप उसी हिसाब से लीजिए। एंड वही रुद्राभिषेक जिस दिन आप करेंगे ना, उसी दिन बस वो पुराना वाला झंडा को साइड अप करके नया झंडा ले लगाइए। जो झंडा बहुत बड़ा होना चाहिए, क्योंकि दूर दूर से लोगों का कम से कम नज़र उसी के ऊपर पड़ना चाहिए। जितना पड़ेंगे उतना नेगेटिव आपका घट जाएगा एंड उतना पॉजिटिव आपके तरफ आ जाएगा। वो केतु को रिप्रेजेंट करता है। और स्ट्रीट डॉग्स, पालतू नहीं, घूमता फिरता जो कुत्ते होते हैं उनको, जबकि आप रात को खाना खाते हैं ना परिवार में बैठ के, एक बंदा का जितना हिस्सा खाना होता है बस उतना आप निकाल दीजिए, झूठा करके नहीं। हाँ, ये याद रखना, झूठा मत दीजिएगा कभी भी। एक बंदा का जो हिस्सा खाना का जितना होता है उसको अब साइड बाय रखे और नेक्स्ट डे मॉर्निंग को वो घूमता फिरता हुआ कुत्ता को आप बांट दीजिए। धीरे धीरे कुत्तों का आदत पड़ जाएगा और वो सही टाइमिंग में आपका घर की चौखट पे आ जाते हैं, आ जाएंगे। केतु आपके लिए ठीक टाइमिंग नहीं है, डेढ़ साल तक रहेगा। हर क्रिएटिविटी एक्टिविटीज़ में आपका प्रॉब्लमेटिक शुरू करेगा। जो करने जा रहे, होने जा रहे, वो वो क्रॉस मार्क तक चलेगा बात। नया काम तो वो करा ही नहीं देगा। तो इसीलिए कुछ ना कुछ रिमेडिकल मेजर्स आपको लेना चाहिए। एंड वो जो बातें मैंने बताया ना, ब्राह्मण्स जो जनेऊ धारण करने वाला बच्चा जिसका व्रतोपनयन होता है, उसी में कुछ कंट्रीब्यूट करे, वो एक इम्पोर्टेंट बात मैंने आज एडवाइस में लाया। बृहस्पति का कारकत्व होता है ब्राह्मण। नया ब्राह्मण उसी दिन पैदा होता है, वही प्रक्रिया होता है। मंत्र के माध्यम से बच्चा पैदा होता है, नाभि छेदन होता है, वगैरह वगैरह बहुत कुछ होता है, आपने देखा होगा शायद। हमारा उड़ीसा में ये एकदम बहुत बड़ा चीज है ब्राह्मण की संप्रदाय, ब्राह्मण की फैमिली में बच्चों का। तो उसी दिन से जनेऊ डालता है, वो ब्राह्मण ही हो गया। उसका डेली लाइफ में कर्म में कुछ अलग सा मोड़ आ जाता है। हर रोज गायत्री करना, सूर्य को अर्घ्य देना, पूजा पाठ वगैरह वगैरह। तो ये Mithuna Lagna का अप्रोक्सीमेटली इस तरह का क्या कुछ मैंने बताया। नक्षत्र डिवीजन, एस्पेक्टेशन ऑफ प्लैनेट से ही बृहस्पति आपका ओन हाउस में है। शनि के लिए एक डेट मैंने बताया, 5 जून से पहले कुछ कर लीजिए। एक रिसर्च, एक दिलचस्प आएगा पढ़ाई में, जो कि एक नया नया चीज आपके लिए रहेगा। अब चलते हैं तारा चक्र। तारा चक्र में विपद तारा में पड़ते हैं शनिदेव। पढ़ेंगे इसी डेट के बाद में आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा, तो अभी के लिए भी वो अच्छा नहीं है उतना, फिर भी।
जिस दिन संक्रांति का संक्रमण होता है उसी दिन एग्जैक्टली चंद्रमा तुला साइन में ट्रांजिट पे है। तुला साइन आपका पांचवा घर एंड यहाँ पर केतु है। ग्रहण दोस्तों बनता ही है, फिर भी आपके लिए फिफ्थ हाउस होने के नाते आपके लिए बेटर रहेगा तुला साइन। शुक्र का घर है ये, शुक्र अभी के लिए टेंथ हाउस में। प्रोफेशनली अगर क्या कुछ ड्रॉ बैक बन गया था, रह गया था, तो उसी में हाथ लगाइए। सोलह तारीख को वृश्चिका को जाएंगे चंद्रमा। यहाँ चंद्रमा का वीक का जगह होता है, वो डेविलेटेड यहाँ पर हो जाता है। एंड ये सिक्स हाउस है, सिक्स हाउस मंगलदेव आपका नाइन्थ में है। Mithuna Lagna जिंदगी में कोशिश करे क्रेडिट ना ले, पास में जितना है बस उसी उसी में मैनेज करने को कोशिश करें, क्योंकि अगर एक बार आप ले ही लेते हैं ना उसको फिर चुका नहीं पाता है सही ढंग से। मौका मिलता है चुकाने के लिए, पैसा आता है चुकाने के लिए, सब कुछ होता है, मगर उसी टाइम आपका मन का वो कंसंट्रेशन नहीं रहता है। इसके लिए कभी कभार आपको बहुत घाटे में पड़ना पड़ता है। एंड यही सिक्स हाउस आपका मंगलदेव ओनरशिप है, जो कि क्रेडिट का घर है, क्रेडिट का घर है। अभी तो जाके बैठा है मंगल एंड शनि नाइन्थ हाउस में। इसी टाइमिंग में क्रेडिट ना ले, लोन ना ले, शेयर मार्केट में थोड़ा कसस रहिए, बैंक को लोन के लिए मत जाइए। जितना जिंदगी में ईश्वर ने दिया उतने में कोशिश करे मैनेज एंड मेंटेन करने के लिए। जब होता है तब तो खर्चा कीजिए, नो प्रॉब्लम, मगर जब नहीं होता है ना, अपना हाथ में कंट्रोल का चाबी रखना चाहिए। जैसे कि कहीं से क्रेडिट ना ले, हाँ बचे कुचे कुछ ले जो कि आपका अंडर कंट्रोल जब चाहे आप दे सकते तो ठीक है, मगर एक ह्यूज अमाउंट कभी कहीं से ना लेना। एंड एक टाइम बाउंड किसी को मत दीजिए, इतना दिन इसी तारीख को मैं पेमेंट कर दूंगा। ये मिथुन के लिए सही नहीं होता है। In accordingly the six house का ओनर होता है मंगलदेव आपका, सो ये अच्छा नहीं। और आपका धनु साइन को अठारह तारीख को जाएंगे, धनु साइन आपका सेवेंथ हाउस, चंद्रमा यहां पर जाएंगे। दृष्टि राहु का आ जाता है, नौवा दृष्टि, फिर भी ये बृहस्पति का घर आपका सेवेंथ हाउस, अप्रोक्स चलेगा। एक टिक देता हूं, एक क्रॉस देता हूं, मिक्सेबल। मकर साइन आपका कोड़िए मई, बीस मई, सॉरी हिंदी तो कमजोर है, क्या होता है करे मेरे भाषा में मैं बीस को कोड़िए बोल दिया। इसीलिए कई साथी मेरा व्यूअर्स ने कमेंट किए थे कि पंडा सर आप पहले समझाना सीखे उसके बाद वीडियो डाले। हाँ वो बंदा ने दो नाम नहीं लेता हूँ, दो दिन के बाद अपना कमेंट्स को खुद डिलीट कर दिए।
हाथ जोड़ के बोलता हूँ, डीमोरलाइज्ड मत कीजिए। हो सके किसी को ज़िंदगी में इंस्पायर करे, आप तो खुद नहीं कर पाएंगे ना, करके देखिए ना एक बार कैमरा के सामने आके बात करे एक बार। जो करता है ना, कितना होमवर्क कितना मेहनत करके वो लोग करते हैं। कभी भी हाथ जोड़ के मैं बोलता हूँ, आप मेरा व्यूअर्स एंड शायद आप ही के वजह से इसी महीने में वीडियो मैंने डाला नहीं, मैं नाम नहीं लेता हूँ, ये वीडियो देखने से आपको पता चल जाएगा। आप ही की वजह से नियर अबाउट 5-6 लाख हो गए मेरे व्यूअर्स, शायद आप ही की, ओनली आप ही की वजह से इसी महीने में वीडियो वो लोगों के पास जा नहीं पाया। मेरे को कुछ फर्क नहीं पड़ता, ये मेरा प्रोफेशन नहीं है सर, मैं बार बार बोल रहा हूँ। इस तरह का कमेंट कभी मत कीजिए किसी को भी, ना मेरे को। अगर किए तो डिलीट क्यों किए? 20 मई मकर साइन 8 हाउस अच्छा नहीं आपके लिए। 8 हाउस चंद्रमा बिल्कुल आपके लिए अच्छा नहीं है, डबल क्रॉस देता हूं, कोई भी नया काम शुरुआत मत कीजिए। 25 मई कुंभ साइन, ये कुंभ साइन आपका होता है 9th एंड 25 तक मंगल चले गए होंगे उस टाइम मीन साइन को, यहाँ पर ओनली शनि रहेंगे एंड शनि के साथ चंद्रमा रहेंगे। योग तो अच्छा नहीं है, फिर भी 9th हाउस है आपका, शनि के साथ कुछ पॉजिटिव कुछ नेगेटिव। एक्टिविटीज में आप सक्सेस रहेंगे, थर्टिंग प्रोसेस में आप सक्सेस नहीं रहेंगे। तो फालतू की सोच उसी दिन वो 2 दिन ना करें, कुछ पॉजिटिव सोच लेकर ही चले, आप आगे बढ़ेंगे, नेगेटिव मत ले। ये कुंभ साइन एक टिक देता हूं। मीना साइन उसी टाइम बृहस्पति एंड शुक्रदेव, मीना साइन आपका 26 मई, शुक्र 23 को मेष को जाएंगे, सो 26 को चंद्रमा जाएंगे। शुक्र एक दिन से पहले 11th हाउस को आपका चले गए होंगे, सो 10वां घर बृहस्पति के साथ चंद्रमा रहेंगे। 10th हाउस आपका अच्छा है, अगर प्रोफेशनली क्या कुछ उसी दिन करना चाहते तो कीजिए। मेष साइन 27 मई चंद्रमा जाएंगे फिर राहु के साथ, यहाँ पर शुक्र होंगे इसी टाइम 11th हाउस है। राहु के साथ तो ग्रहण दोस्तों बनता है, फिर भी राहु एंड शुक्र का युति यहाँ पर 11th हाउस में बहुत बढ़िया इनकम सोर्सेस आपका सेटिस्फेक्शन अचीवमेंट। उसी दिन भी नेगेटिव का सोच दिमाग में मत लीजिए, ओनली पॉजिटिव में चलिए, ओनली पॉजिटिव में चलिए, बहुत फायदेमंद का दिन है। यहाँ पर राहु होने के बावजूद भी, मंगल की घर होने के बावजूद भी मेष साइन ठीक देता हूं। वृषभ, फिर वही ट्वेल्व हाउस, यहाँ चंद्रमा आ जाएंगे रवि के साथ। एक्सपेंडिचर का दिन अच्छा नहीं, माँ का ख्याल उसी दिन रखे, कोई फीमेल पर्सन का ख्याल उसी दिन रखे, किसी का तबीयत बिगड़ ना जाए। वृषभ क्रॉस देता हूं। मिथुन साइन जन्म लग्न है आपका 31 मई 2022 को। हमेशा लग्न में ही चंद्रमा श्री चंद्र कहलाता है। बहुत बढ़िया का दिन है, चाहे वो मिथुन का हो, सिंह का हो या कर्कट का हो, नो प्रॉब्लम। एक्सपेक्टेशन किसी का भी हो अच्छा है, एक्सपेक्टेशन तो बृहस्पति का होंगे शायद, नहीं किसी का नहीं, फिर भी एक टिक देता हूं। 3 जून 2022 कर्कट, खुद का राशि है चंद्रमा का। चंद्रमा का ये खुद का राशि आपका सेकंड हाउस वेल्थ का जगह है, मगर बोली का जगह है। उसी दिन किसी को इस तरह का कड़वा क्या कुछ ना बोलने को कोशिश करे ताकि वो बात उस सामने वाले से चूक जाएगा, ताना तानी तक भी बातें आ सकता। एंड बेसिकली वो फैमिलियर लाइफ में ना करे। सेकंड हाउस फैमिली है, सेकंड हाउस आपका बोली आपका जुबान है, ध्यान रखे। मगर वेल्थ की कारक अच्छा है फाइनेंशियली, टिक देता हूं और एक क्रॉस भी देता हूं। बोली को कंट्रोल रखे। सिंह साइन को 6 जून को जाते हैं थर्ड हाउस आपका। थर्ड हाउस में राहु का पांचवा दृष्टि में चंद्रमा उसी दिन आ जाएंगे। कम्युनिकेशन स्किल को अच्छा करने को कोशिश करें, किसी को ऐसा क्या कुछ ना बोल दे, जबकि क्या किसी को कुछ बोलना चाहिए ना, कम से कम 2-3 सेकंड का एक गैप रखे ताकि वो क्या कुछ बोले, 2-3 सेकंड के बाद आप बोले, ताकि वो 2-3 सेकंड में आपको सोचने का कुछ टाइमिंग मिलेगा कि मैं क्या बोलने जा रहा हूं। सामने वाला का just end of the talking, आपका शुरुआत the talking, no. Singh sign cross दिए। कन्या साइन 8 जून को फोर्थ हाउस है एंड एक्सपेक्टेशन बृहस्पति से एंड शुक्र से ये फोर्थ हाउस है, चंद्रमा आ जाएंगे कन्या। घर का रिनोवेशन के काम में ध्यान रखें, टिक देता हूं। 10 तारीख को तुला साइन, फिर वही केतु के साथ चंद्रमा, वही ग्रहण दोष, वही क्रिएटिविटी एक्टिविटीज का घर है आप। तो बस आज के लिए गौरांग पंडा को विदा दीजिए, फिर कभी हो सके तब तो मुलाकात होगा। नमस्ते, जय जगन्नाथ।